हम लोग आज से क्या करेंगे कि आपके सामान्य ज्ञान के, फिर चाहे आपका india gk हो, फिर चाहे आपका वर्ल्ड जीके हो, साइंस हो जिसमें बायोलॉजी होती है, फिजिक्स होती है, केमिस्ट्री होती है, या फिर कंप्यूटर साइंस हो, पॉलिटिकल साइंस हो, इकोनॉमी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, और भी जो स्पोर्ट्स से संबंधित आपके जीके रहते हैं, उनके आपके ये समझिए आप लोग कि हर सब्जेक्ट से कम से कम हज़ार क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करवाने की कोशिश करेंगे। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस हर डेली लिया करेंगे, ठीक है। और आप समझिए कि इतने अगर एक हज़ार क्वेश्चंस को आप लोग सॉल्व कर लेते हैं तो इतना समझिए आप लोग कि कम से कम पाँच हज़ार तरह के क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाएंगे। यानी कि इतना विस्तार से आपको बता दिए जाएंगे क्वेश्चंस कि आप पाँच तरह के क्वेश्चन, पाँच हज़ार तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो उन्हें आप लोग आराम से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। इतनी विस्तार से हम लोग व्याख्या ही करेंगे। तो सबसे पहले याद याद रखिए, या तो आप लोग पीडीएफ को टेलीग्राम से डाउनलोड कर लिया करिएगा, पहले आप लोग सॉल्व कर लिया करिएगा कि आखिर आपसे कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं, क्योंकि इस टेस्ट में आपके वही क्वेश्चंस लिए गए हैं जो या तो परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने की पूरी संभावना है, ठीक है। तो इस तरह के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस डेली लिया करेंगे। और आप समझिए कि इस पच्चीस क्वेश्चंस नहीं है ये केवल, आप कम से कम ये समझिए कि डेढ़ सौ से दो सौ तरह के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं आप लोग इस पच्चीस क्वेश्चंस के जरिए जरिए समझ रहे हैं आप लोग। तो चलिए, आपको पाँच दस सेकेंड का समय मिलेगा, इनका answer देना है आप लोगों को, उसके बाद मैं विस्तार से इनके answer बताऊंगा आप लोगों को। और याद रखिए, डेली क्विज के नाम से आपका एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, उसी में हर डेली क्वेश्चंस जो भी रहेंगे मिलते रहेंगे आपको। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी प्रतापी राजा से है। कहने का मतलब है कि जो हमारे भारत का देश, भारत नाम है देश का हमारे, ये किस राजा के नाम पर रखा गया है एक तरह से। इसमें ऑप्शन है आपके सामने महाराणा प्रताप, चंद्रगुप्त मौर्य, भरत चक्रवर्ती, अशोका मौर्य। आपको इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चुनना है। मुझे लगता है कि आपको अगर मालूम होगा तो इतना समय बहुत है आप लिए, आप लोगों के लिए सोचने के लिए। तो इसमें होगा आपका भरत चक्रवर्ती, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप जानते हैं कि ये भरत जो थे, ये ऋषभ पुत्र, ऋषभ देव के पुत्र थे भरत चक्रवर्ती। पुराणों में आपको ये व्याख्या देखने को मिलेगी। एक दसराज युद्ध के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा, इन्हीं भारत और दस राजाओं के बीच हुआ था। और याद रखिए, भारत के वैसे आप विभिन्न नाम हैं, जैसे आप देखते हैं कि भारतवर्ष हो गया, जम्मू द्वीप हो गया, भारतखंड, आयावत, हिंदुस्तान, हिंद, भारत माता, हम लोग इनके नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो याद रखिए इसमें क्या होगा, सी ऑप्शन आपका।
दूसरा क्वेश्चन है हमारे सामने, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्या पूछ रहा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? ये जनसंख्या में नहीं पूछ रहा है, क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछ रहा है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन चार ऑप्शन में से आपको चुनना है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आप सही कहेंगे राजस्थान है। क्या है? राजस्थान है। आप जानते हैं कि राजस्थान पहले नंबर पर है, मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है, महाराष्ट्र आपके तीसरे नंबर पर है। क्षेत्रफल की दृष्टि की बात कर रहा हूँ, पहले पर क्या है? राजस्थान, दूसरे पे क्या है? एमपी, तीसरे पे क्या है? महाराष्ट्र। क्या है? महाराष्ट्र। ठीक है, अगर आपसे पूछे जनसंख्या के मामले में तो आप जानते हैं उत्तर प्रदेश पहले पर है, यूपी कितने नंबर पर है? फर्स्ट नंबर पर है, दूसरे पर आपका महाराष्ट्र है, तीसरे पर आपका बिहार है। तो इनमें से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहे हैं, तो आप याद रखिए क्षेत्रफल में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र क्रमशः। और जनसंख्या की बात करें तो यूपी, महाराष्ट्र, बिहार। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या आप सोचिए पाकिस्तान से भी अलग है, इसीलिए तो कहते हैं कि अगर उत्तर प्रदेश की संख्या अगर भारी पड़ सकती है पाकिस्तान पर, आप समझ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत का भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? क्या पूछ रहा है? भारत की सबसे लंबी नदी के बारे में आपको बताना है। भारत की लंबाई में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो मुझे लगता है कि आपको मालूम होना चाहिए, गंडक या गंडकी, कोसी, ब्रह्मपुत्र, गंगा, इन चार ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन चुनना है जो सही है। तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आप लोगों ने लगा दिया होगा गंगा। आप जानते हैं 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई, कितनी? 2525 किलोमीटर। और आपको ये भी मालूम होगा कि ये गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है उत्तराखंड से और बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। कहाँ? बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि जो आपकी ब्रह्मपुत्र और गंगा मिलकर एक आपका बंगाल की खाड़ी में गिरती है, वो सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। समझते हैं आप लोग? तो याद रखना ये भी ये भी क्वेश्चन आपका कई बार बन चुका है। भारत का, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? देखिए लंबाई तो इस तरह की हो गई, चौड़ाई लेकिन इस तरह की हो गई कि मतलब इस बीच में कितनी चौड़ाई में फैली हुई है। तो आप समझ सकते हैं कि ब्रह्मपुत्र, गोमती, गंगा, चंबल, इनमें से कौन सी नदी है जो सबसे चौड़ी नदी है? तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम है तो इतना टाइम बहुत है आप लोगों के लिए। ब्रह्मपुत्र नदी, आजकल आप देखते हैं परीक्षाओं में इतना समय भी नहीं रहता है कि आप घंटे भर बैठ के सोच, सोचते रहो, समझ रहे हैं? तो ब्रह्मपुत्र नदी आप सभी को मालूम होना चाहिए कि ब्रह्मपुत्र नदी आपकी ये तिब्बत से निकलती है। कहाँ से? तिब्बत से निकलती है, मानसरोवर जो झील है ना वहीं से, और बंगाल की खाड़ी में ये गिरती है। ठीक है, याद रखिए।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? भारत का, भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? ये तो आपको मालूम होना चाहिए ना कि भारत का सबसे ऊंची मीनार कौन सी है या भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? चार मीनार, कुतुब मीनार, झूमता मीनारा, शहीद मीनार। इन चार ऑप्शन में से एक आपका सही है, कौन सा है? तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आपने लगाया होगा, ये है कुतुब, कुतुब मीनार। क्या है? कुतुब मीनार। क्या है? कुतुब मीनार। आप सभी को मालूम होना चाहिए दिल्ली में है और ये है आपकी बहत्तर दशमलव पाँच मीटर है। कितनी? बहत्तर दशमलव पाँच मीटर है, ठीक है। और आपको मालूम होना चाहिए कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी तेरहवीं शताब्दी में, ठीक है, याद रखिए भी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है या भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए, Harmandir Sahib, Hampi, Statue of Unity, Gommateshwara. इनमें से आपको एक चुनना है, एक सही है आपका। तो इसमें आप लोग लगाएंगे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। अभी आपने देखा है हाल ही में इसका निर्माण हुआ था और ये किसकी याद में बनवाया गया है? हमारे जो उप प्रधानमंत्री थे पहले, याद रखिए ये भी डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाता है कि हमारे पहले गृह मंत्री या उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो वल्लभ भाई पटेल साहब की एक तरह से याद में इसे बनवाया गया है, उन्हीं को समर्पित है। आप जानते हैं हमारे वल्लभ भाई पटेल साहब को भारत रत्न भी दिया गया था और इन्हें बिस्मार्क ऑफ इंडिया भी कहते हैं आप लोग, अब आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं आप लोग वल्लभ भाई पटेल को। इस तरह के क्वेश्चंस कई बार बन चुके हैं कि बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है या आयरन मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो याद रखना है आपको वल्लभ भाई पटेल साहब को। अगर वल्लभ भाई पटेल साहब के जन्मदिन की बात करें तो इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को, कब? इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पचहत्तर को, ठीक है। अगर इनकी डेथ की बात करें तो पंद्रह दिसंबर, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पचास को, ठीक है, तो याद रखिए आप लोग। अगला क्वेश्चन क्या है? भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कौन सा है? क्या पूछ रहा है आप लोगों से? भारत का यानी कि इंडिया का पहला, पहला महिला विश्वविद्यालय कौन सा है? पहला ऑप्शन है आपके सामने श्री पद्मावती महिला विश्वविद्यालय, दूसरा है एस एन डी टी महिला विश्वविद्यालय, तीसरा है वनस, वनस्थली विद्यालय विद्यापीठ, फिर है आपका एल एस आर महिला विश्वविद्यालय। इनमें से एक सही है आपका, कौन सा सही है?
तो ये है आपका B option, S N D T महिला विश्वविद्यालय। इसका पूरा नाम है श्रीमती नाथीबाई दामोदर ठा ठाकरसी महिला विश्वविद्यालय। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी आपकी 1916 में। कहाँ है ये? मुंबई में। कहाँ है? मुंबई, महाराष्ट्र में। ठीक है, याद रखिए। क्या है, इस तरह के क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहे हैं और आप लोग उठा के देखिए क्वेश्चंस पेपर। इसीलिए आप लोगों से बोलता हूँ, कई बार बोलता हूँ कि जब भी आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो कम से कम पाँच से सात साल के क्वेश्चंस पेपर उसके उठा के देख लिया करिएगा। चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या किसी और वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इससे क्या रहता है कि आपको मालूम चल जाता है कि कितने क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जा रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, उनका स्वरूप क्या है क्वेश्चंस का। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? समझ रहे हैं आप लोग? जो एशियाई खेल होते हैं इनमें स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? पहली भारतीय महिला के बारे में आपको उससे पूछ रहा है। कमलजीत संधू, सुचेता कृपलानी, रजिया बेगम, बछेंद्री पाल। इन चार ऑप्शन में से एक सही है, आपको बताना है कौन सा सही है। तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आपने लगा दिया होगा। कमलजीत सिंधु संधू, कमलजीत संधू, ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। आपको मालूम होगा कि 1970 में 1970 में जब वो बैंकॉक में हुए थे, उसमें इन्होंने 1948 में इनका जन्म हुआ था, ये तो आपको मालूम ही होगा। और 1970 में बैंकॉक में 400 कितना 400 मीटर रेस में इन्होंने क्या जीता था? गोल्ड पदक। और कितना समय लगा था? सत्तावन दशमलव तीन सेकंड में इन्होंने पूरी की थी ये रेस। कितना? 400 मीटर। ठीक है, याद रखिए, ये भी क्वेश्चन कई बार बन चुका है। ये क्वेश्चन आपने देखा होगा कि आपकी परीक्षाओं में कई बार पूछा जा चुका है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी, कौन थी? माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? कल्पना चावला, रजिया सुल्तान, बछेंद्री पाल, सुचेता कृपलानी। इनमें से एक ऑप्शन, एक ऑप्शन आपका सही है, आपको चुनना है बस। तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आपने लगा दिया होगा सी ऑप्शन, बछेंद्री पाल। आप सभी को मालूम होगा कि जो बछेंद्री पाल थी, ये उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने एक तरह से इस पर फतेह की थी माउंट एवरेस्ट। और माउंट एवरेस्ट आप जानते हैं नेपाल में है, इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ चालीस मीटर, या फिर अड़तालीस भी बोलते हैं, पचास भी बोल देते हैं, ठीक है। इनके जन्म की अगर बात करें हम लोग बछेंद्री पाल के, तो चौबीस मई उन्नीस सौ चौवन को इनका जन्म हुआ था। एक बात हमेशा याद रखिए आप लोग, कितनी भी बुक्स पढ़ लीजिए आप लोग, अगर आप लोग टेस्ट नहीं देते हैं, मॉक टेस्ट नहीं देते हैं, तो वो सभी धरी की धरी रह जाती हैं एक तरह से। आपको मालूम ही नहीं चलेगा किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और मैं किस तरह से सॉल्व कर सकता हूँ। इसीलिए कहा जाता है कि आपसे टेस्ट दीजिए आप लोग, जितने अधिक से अधिक हो सके, आपको मालूम चलेगा किस तरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं, कितने तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो यही किया करिएगा आप लोग। या तो इसे इस पीडीएफ को मैं क्या किया करूँगा कि एक दिन पहले आपका टेलीग्राम पर डाल दिया करूँगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके इन्हें पहले पढ़ लिया करेगा, और फिर दूसरे दिन मैं क्या करूँ करेंगे कि इससे मतलब इसके आंसर भी बता दिया करेंगे विस्तार से, जैसा भी आपको सूटेबल लगे कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? क्या पूछ रहा है? आप लोगों में से कई लोग तैयारी भी कर रहे होंगे। तो भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? सरोजिनी नायडू, किरण बेदी, बिमला देवी, मदर टेरेसा। इनमें से एक ऑप्शन आपका सही है, कौन सा ऑप्शन सही है बस आपको यही चुनना है। तो यह है किरण बेदी साहब। आप जानते हैं इनका जन्म हुआ था तीन जून उन्नीस सौ उनचास को, और इन्हें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। समझ रहे हैं आप लोग, किन्हें? किरण बेदी साहब को, याद रखिए आप लोग। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? यहाँ मैं बता देता हूँ भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी, आप लोगों को भी मालूम होगा, लेकिन आपको अपने राज्यों में बताना है कि अभी तक अगर कोई महिला राज्यपाल हुई है तो वो कौन थी, ठीक है। वो नीचे लिखिए आप लोग, सरोजिनी नायडू, सुष्मिता सेन, प्रतिभा पाटिल, ममता बनर्जी। इनमें से एक ऑप्शन सही, बस आपको चुनना है। तो मुझे लगता है कि इतना टाइम आपके लिए काफ़ी है, समझ रहे हैं आप लोग। तो इसमें आप देखेंगे ये थी सरोजिनी नायडू साहब। कौन थी? सरोजिनी नायडू साहब। कहाँ की पहली ये महिला राज्यपाल थी? भारत की थी और उस राज्य की, कौन सी? उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी। आप सभी को मालूम होना चाहिए कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक ये राज्यपाल रही हैं उत्तर प्रदेश की। और इनके जन्म की अगर हम बात करें तो इनका जन्म हुआ था 13 फरवरी अठारह सौ उन्यासी को। इनकी डेथ हुई थी यानी कि मृत्यु हुई थी 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो याद रखिए, समझ रहे हैं, जब इनकी एक तरह से डेथ हो गई तब तक ये राज्यपाल थी, ठीक है, सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की, ठीक है।
फिर है आपका बारहवां क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहा हूं, तो इसमें प्रथम महिला न्यायाधीश, ना कि मुख्य न्यायाधीश। क्या पूछ रहा है? न्यायाधीश में कौन थी? उमा भारती, सुस्मिता सेन, एम फातिमा बीवी, कर्णम मल्लेश्वरी। इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपको चुनना है। तो मुझे लगता है कि अगर आपको मालूम होगा तो आपने चुन लिया होगा एम फातिमा बेबी, यानी कि सी बी सी ऑप्शन आपका सही है। इनका पूरा नाम था मीरा साहेब फातिमा बीबी, ठीक है। उन्नीस सौ नवासी की बात है, उन्नीस सौ नवासी में ये नियुक्त की गई थी। और इनके इनके जन्म की अगर बात करें हम लोग तो तीस अप्रैल उन्नीस सौ सत्ताईस को हुआ था। अगर सर्वोच्च न्यायालय के बारे में बात करें तो आप जानते हैं कि हमारा सुप्रीम कोर्ट, जिसे आप लोग सर्वोच्च न्यायालय कह देते हैं, तो आर्टिकल एक सौ चौबीस में आप देखते हैं सुप्रीम कोर्ट के बारे में बताया गया है, समझ रहे हैं आप लोग। और इसके अगर मतलब इसकी स्थापना की बात करें तो आप समझिए कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास को ये अस्तित्व में आ चुका था। ये भी क्वेश्चन कई बार बन चुका है कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई थी, तो याद रखना है आपको छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, ठीक है। ये वही डेट है जब हमारा संविधान लागू हुआ था पूरी तरह से। कुछ प्रावधान तो आपके छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हो चुके थे, लेकिन पूरी तरह से आपका संविधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था, ठीक है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? स्वतंत्र यानी कि आज़ादी के समय भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? ना भारतीय नहीं पूछ रहा है, भारत के पूछ रहा है, तो आपको याद रखना चाहिए ये थे आपके कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। आपको मालूम होगा तो आपने लगा दिया होगा लॉर्ड माउंटबेटन। आपको मालूम होगा कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली, लेकिन इनका कार्यकाल आप जानते हैं कि उन्नीस सौ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक इनका रहा था। तो आप समझ सकते हैं कि पंद्रह अगस्त जब आज़ादी मिल रही थी तब यही थे आपके, ठीक है। फिर आपको मालूम होना चाहिए कि भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था। ये तो आप लोगों के मुंह पर रटा होगा, एक तरह से कंठस्थ याद होगा। जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई, इनमें से कौन सही है? जवाहरलाल नेहरू। आप जानते हैं कि इनके जन्म की अगर बात करें हम लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू के, तो इनका 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को इनका जन्म हुआ था। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को इनकी डेथ हो गई थी। ये बहुत लंबे समय तक, अभी तक का, अभी तक के प्रधानमंत्रियों में सबसे लंबा कार्यकाल इन्हीं का रहा है। क्या किनका रहा है? हमारे जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ये 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रधानमंत्री बने थे और 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को ये चौंसठ तक प्रधानमंत्री रहे, जब तक कि इनकी डेथ नहीं हो गई। ठीक है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री के बारे में पूछ रहा है आपसे कि भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो ए प्रतिभा पाटिल, एम फातिमा बीबी, इंदिरा गांधी या इनमें से कोई नहीं या अन्य। तो मुझे लगता है इनके बारे में भी आपको मालूम होगा आराम से। इंदिरा गांधी थी, सी ऑप्शन लगाया होगा आप लोगों ने। क्या लगाया होगा? C option. आप जानते हैं इनके अगर जन्म की हम बात करें तो 19 नवंबर 1917 को इनका जन्म हुआ था और आपने देखा होगा कि 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को इनकी डेथ हुई थी, यानी कि हत्या कर दी गई थी। 1917 का वही समय है, आप जानते हैं चंपारण सत्याग्रह के बारे में गांधी के जी के द्वारा चलाया जा रहा था। ठीक है, चंपारण आपका बिहार में है। तो इनके कार्यकाल की बात करें तो पहली बार तो ये 1966 से 77 तक प्रधानमंत्री बनी, फिर उसके बाद इन्होंने 1980 में कार्यभार संभाला और उन्नीस सौ चौरासी तक रही, जब तक कि इनकी डेथ मतलब इन्हें की हत्या नहीं कर दी गई। ठीक है, और आप समझते हैं कि 1975 से 77 का जो राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था, इंदिरा गांधी के समय में लगाया गया था। बैंकों का राष्ट्रीयकरण इंदिरा गांधी के समय में हुआ था। आप समझिए कि जो बांग्लादेश नया देश बना था, पाकिस्तान से हमारा युद्ध हुआ था, ये इंदिरा गांधी के समय हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन है? हमारे भारत का पहला राष्ट्रपति कौन थे? अब्दुल कलाम आज़ाद, अब्दुल कलाम साहब, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, बसप्पा दनप्पा जट्टी। इन चार ऑप्शन में से एक सही है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कौन सा सही है। तो ये है आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आपने लगाया होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आपको मालूम होना चाहिए कि इनका जन्म 3 दिसंबर अट्ठारह सौ चौरासी को हुआ था और कब तक, कब इनकी डेथ हुई? 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को। ठीक है, और इनके कार्यकाल की बात करें राष्ट्रपति पद के लिए तो 26 जनवरी 1950 को इनका कार्यकाल इन्होंने संभाला था और 14 मई उन्नीस सौ बासठ तक ये राष्ट्रपति पद पर रहे, सबसे लंबे समय तक। ठीक है, और याद रखिए आप लोग कहेंगे कि चुनाव दो लोकसभा विधानसभा राज्यसभाओं के आपके उन्नीस सौ बावन में हुए, तो याद रखिए सर्वसम्मति से इन्हें चुना गया था 26 जनवरी, जब संविधान लागू हुआ था उसी समय। संविधान सभा के आप जानते हैं कि स्थायी अध्यक्ष भी थे यही।
ठीक है, याद रखिए। अस्थायी अध्यक्ष कौन थे संविधान सभा के, वो आप लोग नीचे लिखिए, ठीक है, सर्च करके इतना तो कर सकते हैं मुझे लगता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? पहला वो भारतीय का, उस भारतीय का नाम बताना है आपको जिसने वो नोबेल प्राइज जीता हो, समझ रहे हैं आप लोग? हरगोविंद खुराना, मदर टेरेसा, अमर्त्य सेन, रविन्द्रनाथ टैगोर। इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है, कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है। तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा, तो आपने डी ऑप्शन लगाया होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर। क्या लगाया होगा? रविन्द्रनाथ टैगोर साहब। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि इनका जन्म, रविन्द्रनाथ टैगोर साहब का जन्म आपका सात मई अठारह सौ इकसठ को हुआ था। इनकी डेथ हुई थी सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस को, ठीक है। इन्होंने उन्नीस सौ तेरह में, कब? उन्नीस सौ तेरह में पहली बार नोबेल पुरस्कार जीता था। इनकी एक कृति है गीतांजलि के लिए इन्हें ये नोबेल प्राइज मिला था साहित्य का, ठीक है, याद रखिए। ये भी क्वेश्चंस कई बार पूछा जा चुका है। मुझे लगता है इसमें से सभी क्वेश्चंस आपके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए, कांग्रेस भले ही ये कहा जाता हो आज की पार्टी को, लेकिन आज की पार्टी कांग्रेस में और उस समय की कांग्रेस में ज़मीन आसमान का फर्क है, ठीक है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ उस समय की कांग्रेस की। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय। तो मुझे लगता है अगर आपको मालूम होगा तो आपने लगा दिया होगा व्योमेश चंद्र बनर्जी। क्या लगाया होगा? व्योमेश चंद्र बनर्जी। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। और आपको याद होना चाहिए कि इसकी स्थापना हुई थी 28 दिसंबर 1885। आप समझ रहे हैं, 1885 में आपकी कांग्रेस की स्थापना हुई थी। अगर व्योमेश चंद्र बनर्जी के बारे में बात करें तो ये आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। इनका जन्म 29 दिसंबर 1844 को हुआ था। इनकी अगर डेथ की बात करें तो 21 जुलाई 1906 को हुई थी, ठीक है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन क्या है आपका? प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? भारतीय पूछ रहा है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? राकेश शर्मा, कल्पना चावला, सुनीता विलियम्स। इनमें से आपको एक सही चुनना है, कौन थे? तो आप सभी को मालूम होगा कि राकेश शर्मा थे। क्या थे? राकेश शर्मा थे। और याद रखिए भारत के पहले थे, लेकिन विश्व के एक सौ अड़तीसवें थे। क्या थे? एक सौ अड़तीसवें, यानी कि इनसे पहले एक सौ सैंतीस लोग जा चुके थे, ये एक सौ अड़तीसवें थे। समझ रहे हैं आप लोग? ये उन्नीस सौ चौरासी की बात है। और राकेश शर्मा की अगर जन्मदिन की बात करें तो तेरह जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले वाले प्रथम भारतीय महिला कौन थी? बाली या बाली?
दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो आप सभी को मालूम होगा कि ये थी, कौन थी? तारा चेरियन, बिमला देवी, रीना कौशल धर्म सक्तू, डॉक्टर अमृता पटेल। तो ये हुई थी रीना कौशल धर्म सक्तू। इनके जन्म की बात करें तो 1970 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्मित प्रथम भारतीय फिल्म कौन थी? भारत में निर्मित प्रथम भारतीय फिल्म कौन थी? मौनी सिनेमा। तो मुझे लगता है कि इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। राजा हरिश्चंद्र, किशन कन्हैया, पुंडलिक, भीष्म प्रतिज्ञा, इन चार ऑप्शन में से आपका एक सही है। कौन सा है? तो इसमें आपका राजा हरिश्चंद्र। ये आपको मालूम होना चाहिए कि दादा साहब फाल्के साहब थे, उनके निर्देशित में एक तरह से फिल्म बनाई गई थी। ये बात है आपकी 3 मई 1913 को रिलीज हुई थी, ठीक है, 1913 की बात है, तो याद रखना चाहिए। ये भी, ये भी कई बार क्वेश्चंस पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है आपका, कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या है? तो मुझे लगता है आप लोगों को मालूम होगा कि जिस तरह से आपके शरीर में रीढ़ की हड्डी का काम है, वही हमारे तरह हमारे देश में एक तरह से हमारे एक तरह जीवन यापन का जरिया भी है। तो आर्थिक प्रगति, रीढ़, आर्थिक सुधार, अन्न। तो मैंने क्वेश्चन से बी है आपका, क्या है ऑप्शन? रीढ़। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि सकल घरेलू उत्पाद में योगदान है आपकी जीडीपी में कितना? 14%। किसका? कृषि क्षेत्र का। और कई राज्यों में तो आपको मिल जाएगा कि 80 से 70-75% लोग और 80% तक लोग कृषि पर निर्भर रहते हैं। बिहार चले जाइए आप लोग, उत्तर प्रदेश चले जाइए आप लोग, मध्य प्रदेश चले जाइए आप लोग, पंजाब जाइए आप लोग, हरियाणा जाइए आप लोग, आपको देखने को मिल जाएगा कि कम से कम 70 से 75% लोग कृषि से ही लगे हुए हैं, कृषि पर ही अपना रोजगार जो भी है काम चला रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि हमारे यहाँ कृषि कितना लाभदायक है। आप समझिए, एक और बात आपको बताऊं, आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी बात होती है तो पंजाब और हरियाणा के किसान आंदोलन करते हैं, बाकी देश के आंदोलन किसान आंदोलन क्यों नहीं करते हैं? ये भी कई लोगों के क्वेश्चंस रहे हैं। तो आप समझिए कि बुंदेलखंड के किसान कहाँ से आंदोलन करेंगे? बुंदेलखंड के किसानों की हालत क्या है ये जग जाहिर है, दुनिया जानती है। पंजाब के किसान आपको देखने को मिलेंगे जो जिनके बच्चे वीआईपी स्कूलों में पढ़ रहे होंगे, उनकी ज़िंदगी भी वीआईपी होगी, वीआईपी कारों में घूम रहे होंगे। वो खेती को खेती की तरह नहीं करते हैं, वो एक बिजनेस की तरह करते हैं, समझ रहे हैं। और बुंदेलखंड के किसान क्या करते हैं कि एक तरह से उन्होंने बीज डाल दिया, हो गई तो हो गई, वरना राम भरोसे बैठे हुए, उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है, समझ रहे हैं आप लोग। फ़र्क तो उसी को पड़ेगा जिसके एक तरह से वही आंदोलन करेगा। तो यही कारण है मैंने देखा है आंदोलन के समय कई लोग कमेंट कर रहे थे कि वी आई आईफोन चला रहे हैं, वी आई पी कारों में आ रहे हैं आंदोलन के लिए। तो बेटा उनकी औकात वही है, तुम्हारी औकात जहाँ है तो मतलब यहीं कमेंट लायक है। तुम अपने बाप जो भी पिताजी हों उनकी औकात देखा करिएगा कि तुम्हारे यहाँ क्या होता है अनाज, किस तरह का होता है, और उनके यहाँ जाकर देखा करिएगा, वो कुछ भी कर सकते हैं। उनके बच्चे आपको विदेशों में पढ़ते हुए भी मिलेंगे। तो इसलिए कमेंट जो कुछ तो सोच सोच कर किया करेगा, बिना सोचे समझे लिख देते हैं कुछ भी। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म कौन सी है? प्रथम रंगीन, प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म राजा हरिश्चंद्र, किशन कन्हैया, सीता विवाह, सती सुलोचना। तो आपने जाना है कि पहली फिल्म तो आपकी राजा हरिश्चंद्र है, लेकिन पहली रंगीन फिल्म कौन सी है भारत की? आपको मालूम होना चाहिए कि ये है किशन कन्हैया। क्या है? किशन कन्हैया। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ये आप देखेंगे उन्नीस सौ सैंतीस की बात है, ये मोती गिडवानी द्वारा निर्देशित की गई थी, ठीक है, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है हमारा, लाइफ टाइम अचीवमेंट के ऑस्कर पुरस्कार विजेता हैं पहले कौन थे? लाइफ टाइम अचीवमेंट के ऑस्कर पुरस्कार विजेता सत्यजीत राय, भानु अथैया, रविन्द्रनाथ टैगोर, किरण बेदी साहब। तो मुझे लगता है आप लोगों को मालूम होगा, तो सत्यजीत राय आपने लगाया होगा। दो मई उन्नीस सौ इक्कीस को इनका जन्म हुआ था और तेईस अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को इनकी डेथ हो चुकी थी, ये भी आपको याद रखना है। अगला लास्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? क्या पूछ रहा है? भारत के प्रथम वायसराय पूछ रहा है आप लोगों से। Sir John Shore, Lord Canning, Lord William Bentinck और अर्ल कॉर्नवालिस। इन चार ऑप्शन में से एक सही है आपको बताना है। तो याद रखिए लॉर्ड कैनिंग थे। कौन थे? Lord Canning. आप लोगों को एक और बात बताता हूँ यहाँ, आप जानते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ उसके बाद कंपनी का शासन खत्म कर दिया गया था और एक अधिनियम आया था अठारह सौ अंठावन का अधिनियम। इसमें आपका वायसराय का पद दिया गया था किसे? सबसे पहले लॉर्ड कैनिंग को। इनका पूरा नाम था द विस्काउंट कैनिंग, ठीक है। और इनका समय रहा था एक नवंबर अठारह सौ अंठावन से इक्कीस मार्च उन्नीस सौ बासठ तक ये वायसराय के पद पर रहे थे। तो मुझे लगता है कि बहुत विस्तार से हम लोगों ने इन क्वेश्चंस को देखा है और आप समझ सकते हैं कितने तरह के क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हैं। इसी तरह के हम लोग डेली किया किया करेंगे, क्वेश्चंस लेते रहेंगे, ठीक है। और याद रखिए हर सब्जेक्ट से, फिर चाहे आपका इतिहास हो, भूगोल हो, संविधान हो, अर्थव्यवस्था हो, विज्ञान हो, कोई भी कंप्यूटर साइंस हो, कम से कम हज़ार हज़ार क्वेश्चंस आपके सॉल्व करवा दूंगा। इससे क्या रहेगा आपका कि आप समझिए कि आप लोग कई तरह के क्वेश्चन सॉल्व करने की स्थिति में पहुंच जाएंगे और आपके सामने जब भी क्वेश्चन आएगा तो बिना सोचे आप लोग थोड़ा भी ध्यान लगा के उन्हें आप आराम से समाधान उनका सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये मिलते हैं हम लोग अगले सेट में, ठीक है।